नमस्कार, हेलो डॉक्टर में आज फिर आपका स्वागत है। हमने अब तक बहुत सारे रोगों पर चर्चा की, मस्तिष्क, घुटने, हड्डी, लीवर, सिरोसिस, हार्ट, किडनी, लगभग लगभग शरीर के सारे अवयवों पर हमने चर्चा कर ली। पर एक अवयव ऐसा है हमारा जो सिर से लेकर पांव तक है, पूरे शरीर को जिसने ढक रखा है, वो हमारी चमड़ी, त्वचा। उस पर हमने कभी भी बात नहीं की। हेलो डॉक्टर में आज हम पहली बार जो दिखता है हमारे शरीर का अंग, वो त्वचा से दिखता है, बाकी सब त्वचा के भीतर है, हड्डियां भी, मांस भी, मज्जा भी, सारे अवयव भी। और उस त्वचा के भी बहुत सारे रोग होते हैं जिन पर हमें चर्चा करनी ही चाहिए। आज हमारे बीच हैं डॉक्टर शिवी निझावन, महात्मा गांधी अस्पताल में त्वचा रोग विशेषज्ञ। डॉक्टर शिवी निझावन, आपका स्वागत है A1TV के दर्शकों की ओर से, हमारी टीम की तरफ से।
नमस्ते, thank you.
डॉक्टर साहब, <clears throat> वैसे तो बीमारियों में सबसे ज़्यादा इग्नोर्ड बीमारी होती है त्वचा की, क्योंकि लोग बड़ी ग्रेविटी से हार्ट को, कैंसर को, ये ऐसी भयावह भयावह चीज़ें हैं, लोग उन्हीं के में खोए रहते हैं कि दिमाग का, मस्तिष्क का रोग हो गया, हार्ट का हो गया, लीवर का हो गया, किडनी का हो गया। त्वचा का नंबर बहुत ही रेयर केस में आता है, बाद में आता है। पर त्वचा की बीमारियां भी बहुत तंग करती हैं। सबसे पहले तो स्किन की जो मौसम बदलने से प्रॉब्लम होती है, हम उस पर चर्चा करेंगे। मौसम आ रहा है, बदल रहा है मौसम, साल में 3 बार बदलता है। बहुत सारे लोगों को सर्दी आने पर खुजली चलने लगती है, लाल हो जाती है त्वचा, गर्मी आने पर होती है। तो ये, ये जो त्वचा मौसम परिवर्तन से क्या रिलेशन है त्वचा के रोग का?
जी, पहले तो सबको मेरा नमस्कार। जैसा कि आपने कहा, बहुत ही सही बात कही कि जो स्किन है वो सबसे बड़ा ऑर्गन है हमारी बॉडी का, एंड सबसे बड़ी बात यह है कि ये सबसे एक्सटर्नल ऑर्गन है। बाकी सारे ऑर्गन्स को का एक प्रोटेक्टिव शील्ड है, एक तरह से हम ये कह सकते हैं हमारी जो त्वचा है। और जाहिर सी बात है कि इतना एक्सटर-, सबसे एक्सटर्नल ऑर्गन होते हुए ये आ, मौसम के बदलाव में इसका सबसे ज़्यादा इम्पैक्ट स्किन पे ही आता है। ऑर्गन्स तो फिर भी भीतर होते हैं, अंदर होते हैं, लेकिन स्किन पे सबसे पहले इम्पैक्ट आता है आ, कोई भी सीज़न चेंज का। तो आ, जैसे कि अब हम विंटर्स की बात करें, क्योंकि अब हमारे विंटर्स आने वाली है, अभी तो थोड़ा ट्रांजिशन पीरियड चल रहा है फ्रॉम समर्स से लेके विंटर्स तक, लेकिन फिर भी हम विंटर्स की तरफ, सर्दियों की तरफ आ रहे हैं। तो उसमें क्या होता है कि जो मौसम है रूखा होने वाला है, हवा भी ठंडक होने वाली है, तो इसमें क्या होता है, जो हमारी जो चमड़ी है उसमें वाटर कंटेंट काफ़ी कम हो जाता है, जो पानी का लेवल है हमारे स्किन में वो काफ़ी कम हो जाता है, तो जी बिल्कुल, तो dry skin हो जाती है, डिहाइड्रेशन हो जाता है स्किन का, तो उस वजह से काफ़ी हमारे स्किन के कंडीशंस हो जाते हैं।
dry skin हो जाती है, dry skin हो जाती है।
जैसे कि dry skin सबसे कॉमन कॉज है। dry skin एक बहुत ही कॉमन कॉज है खुजली का। खुजली का सबसे कॉमन कल्प्रेट यही है dry skin. और dry skin सबसे कॉमन सर्दियों के सीज़न में आते हैं।
<clears throat> जी, क्या करना चाहिए dry skin में? लोग तो कहते हैं सरसों का तेल लगा लो।
एक सरसों का तेल डेफिनेटली बहुत ज़रूरी ट्रीटमेंट है। काफ़ी घर के लिए के हिसाब से तो सरसों का तेल काफ़ी हेल्प करता है। नारियल का तेल, ये मॉइस्चराइजिंग कंटेंट होता है, इसमें मॉइस्चराइज करते हैं स्किन को, जो त्वचा का जो रूखापन है उसको बैलेंस करते हैं। मौसम के बदलाव की वजह से जो त्वचा का रूखापन हो जाता है उसको बैलेंस करने के लिए ये नारियल का तेल, सरसों का तेल, ये तो सदियों से चले आ रहे हैं और ये काफ़ी अच्छे उपाय रहते हैं। इसके अलावा हमें कुछ वैसलीन के प्रोडक्ट्स ज़रूर यूज़ करने चाहिए जिसमें वाइट लिक्विड पैराफिन हो, जिसमें पेट्रोलियम हो, ये ऑलिव ऑयल हो, प्लस विटामिन ई हो, ये सारे हमारी त्वचा को मॉइस्चराइज करके रखते हैं। तो ये ठंड के मौसम में बहुत ज़रूरी है कि हम कम से कम तीन से चार बार हमारे पूरे शरीर की स्किन को हम मॉइस्चराइज करें, इतना तो हमें करना ही चाहिए।
बहुत से लोग मैंने देखा डॉक्टर साहब कि विटामिन ई का कैप्सूल आता है ईवीओनिक, हाँ, कुछ लेते भी हैं, कुछ उसको फोड़ के उसके जो अंदर कंटेंट होता है लिक्विड उसको मसल लेते हैं मुंह पर और बॉडी के ऊपर।
बिल्कुल बिल्कुल जी,
क्या उचित है वो?
बिल्कुल बिल्कुल। विटामिन ई एक बहुत इम्पॉर्टेंट टाइप का विटामिन है जिसमें हाइड्रेटिंग क्वालिटीज़ होती हैं। हाइड्रेटिंग क्वालिटीज़ का ये मतलब है कि आपकी त्वचा को वो हाइड्रेट करके रखेंगे, जो पानी आपकी त्वचा में पानी का कंटेंट कम हो गया है उसको बैलेंस करेंगे। तो विटामिन ई हाँ, ड्राइनेस के लिए तो सबसे इम्पॉर्टेंट और सबसे बढ़िया विटामिन है। उसको ऑफ कोर्स लिया भी जा सकता है, लेकिन बेटर वे है, ड्राइनेस के लिए बेटर वे है कि आप उसको, उस कैप्सूल को काट लें, उसके अंदर जो ऑयल है उसको किसी मॉइस्चराइजिंग क्रीम में मिला के आप अपने फेस पे, अपने हाथों पे आप लगा सकते हैं।
बहुत सारे लोग नींबू को लेके नींबू से भी करते हैं, और कुछ लोग ग्वार पाठा जिसको कहते हैं ना, एलोवेरा, उसके अंदर का जो गूदा होता है उसको निकाल के उसकी मालिश करते हैं स्किन के ऊपर, चेहरे पे।
जी। जी, ये बहुत ही आपने इम्पोर्टेंट मुद्दा उठाया है। एक्चुअली जो एलोवेरा होता है वो काफ़ी पावरफुल होता है, मतलब काफ़ी स्ट्रॉन्ग होता है उसमें जो कंटेंट्स होते हैं। तो कई बार लोग नेचुरल एलोवेरा को यूज़ में काफ़ी करते हैं। डेफिनेटली एलोवेरा के बहुत एडवांटेजेस हैं, बहुत आ, आ, मतलब बहुत अच्छा होता है एलोवेरा हमारी स्किन के लिए, लेकिन क्या होता है उसको डाइल्यूट फॉर्म में यूज़ करें तो मच बेटर रहता है, क्योंकि एलोवेरा आप ओरिजिनल फॉर्म में यूज़ करेंगे कि आपने डायरेक्ट प्लांट के एक्सट्रैक्ट यूज़ करे हैं तो वो इरिटेशन कॉज कर सकता है, क्योंकि वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग होता है। तो हमारे पास बहुत पेशेंट्स आजकल आते हैं।
जी। डाइल्यूट कैसे करें? कोई खोपरे का तेल वगैरह मिलाएं या पानी मिला दें?
नहीं नहीं, ये तो मार्केट में जो एलोवेरा जेल्स आते हैं हमें उस फॉर्म में यूज़ करना चाहिए।
अच्छा अच्छा, वो
यूजुअली एलोवेरा का जूस आप ले सकते हैं, लेकिन स्किन पे अप्लाई करने के लिए मच डाइल्यूट फॉर्म आपको यूज़ करना चाहिए, जैसे कि जेल्स आते हैं एलोवेरा के।
जी। जी।
डायरेक्ट प्लांट से कभी भी आप एक्सट्रैक्ट अपनी स्किन में ना लगाएं, क्योंकि इससे इरिटेशन के बहुत कॉज, बहुत बड़ा कॉज होता है। इनफैक्ट हमारे पास बहुत पेशेंट्स आते हैं जैसे एक्ने के, वो होम रेमेडीज़ में कुछ बिलीव करते हैं, जैसे कि एलोवेरा का नेचुरल एक्सट्रैक्ट निकाल के लगा लें। रात भर में उनकी इतनी इरिटेशन हो जाती है कि फिर वो उस इरिटेशन और एलर्जी से आते हैं रादर देन एक्ने की वजह से। और कुछ लोग अनियन का भी नेचुरल जूस लगा लेते हैं, गार्लिक लगा लेते हैं एक्ने पे। मैं बहुत पेशेंट्स को यही समझाती हूँ कि ये बहुत नेचुरल प्रोडक्ट्स एकदम स्ट्रॉन्ग होते हैं और ये हमें थोड़े अवॉइड करने चाहिए।
ये जो आपने बात की अभी एलर्जी की, बहुत सारी चीज़ों से जब एलर्जी होती है तो इसका इफेक्ट स्किन पर ही देखने को आता है।
जी,
एलर्जी से किसी को जुकाम हो जाता है, किसी को खांसी हो जाती है, अलग अलग चीज़ें हैं, पर बहुत सारे इफेक्ट जो हैं एलर्जी के वो स्किन पर आते हैं। स्किन लाल हो जाती है, खुजली हो जाती है, मौसम की वजह से, किसी को किसी पेड़ पौधे की वजह से एलर्जी होती है तो भी स्किन में दिक्कत होती है। और कई बार खून चढ़ाते हैं तो खून चढ़ाते वक्त भी खून से जो दूसरे एक्सटर्नल खून से एलर्जी होती है तो वो भी स्किन लाल कर देती है। तो ये एलर्जी क्या चीज़ है और इसकी क्या वजह है और किसको कैसे इसकी रेमेडी हो सकती है?
देखिए एलर्जी बहुत कॉमनली एक्जिमा भी कहा जाता है उसको। एक्जिमा जो है दो तरह का होता है, एक एक्सटर्नल यानी कि बाहर की कुछ चीज़ों की वजह से एलर्जी होती है, और एक एंडोजेनस होता है जो कि अंदर की स्किन की प्रॉब्लम की वजह से एलर्जी होती है। तो जो बाहर की चीज़ें हैं वो तो हमें आ, देखना पड़ता है कि हमें किस चीज़ से एलर्जी है। कई लोगों को बाहर की चीज़ों से, जैसे जैसे कि हम बदलते मौसम की बात कर रहे हैं, अभी ये मौसम जो है ट्रांजिशन का है, तो एयर में बहुत पोलन्स भी रहते हैं। पोलन्स जो प्लांट्स के होते हैं वो एलर्जी के बहुत बड़े पदार्थ होते हैं। वो हर जगह स्किन में, जैसे हमारे स्किन के फोल्ड्स हैं, कान के पीछे, गर्दन पे, और भी जो स्किन के किसी भी एरिया में जाके एलर्जी कॉज कर सकते हैं। तो बाहर की चीज़ों में तो एक पोलन बहुत कॉमन है, प्लस जो फार्मर्स होते हैं, किसान वगैरह होते हैं, उनके बहुत ज़्यादा एलर्जी के चांसेस होते हैं प्लांट से, पोलन से, धूप से। इनफैक्ट धूप भी एक बहुत बड़ा एक्सटर्नल कॉज है।
और उसमें लाल हो जाते हैं, स्किन लाल हो जाती है कई बार,
जी बिल्कुल, ये तो ये एक्सटर्नल एलर्जी, एक्सटर्नल चीज़ें हैं जिसकी वजह से एलर्जी होती है, जैसे कि सनलाइट हो गई, सन की वजह से एलर्जी हो गई, और पोलन्स हो गए, प्लांट्स हो गए। इनफैक्ट हम बहुत बहुत लोग कॉस्मेटिक्स भी यूज़ करते हैं, उनकी वजह से भी होता है। कुछ लोगों को जिनको टेंडेंसी होती है फ्रेगरेंस से भी होती है, परफ्यूम से होती है, बिल्कुल बिल्कुल।
खुशबू से भी होती है, हाँ, दूसरे ने लगा रखी है आपको हो गया, हाँ
कई लोगों को टूथपेस्ट से भी होती है, लिपस्टिक से भी होती है।
जी।
ये बहुत, ये एक्सटर्नल कॉजेज हैं। और कुछ चीज़ें हमारे हाथ में नहीं होती है, एंडोजेनस कंडीशंस बोलते हैं उन्हें, वो स्किन की ही एलर्जी है, अंदरूनी प्रॉब्लम है स्किन की, वो किसी बाहर की चीज़ से ना हो के स्किन में ही टेंडेंसी है एलर्जी होने की। तो ये दो तरह की होती है। तो कोई भी एलर्जी के पेशेंट्स आते हैं, हम उनसे काफ़ी चीज़ें पूछते हैं कि आप क्या यूज़ करते हैं, आप करते क्या हैं, ताकि हमें थोड़ा सा आइडिया लगे कि किस चीज़ों से एक्सपोजर उनका है और किस चीज़ों से एलर्जी के चांसेस हैं।
एलर्जी टेस्ट से भी पता लग जाता है किस चीज़ की एलर्जी है।
जी बिल्कुल, एक चीज़ होती है पैच टेस्ट कहते हैं उसको, वो आपके कुछ ट्वेंटी टू थर्टी कुछ पदार्थ होते हैं जिनको हम चेक करते हैं कि किससे पॉसिबल एलर्जी है। वो हम ज़रा ज़रा सा कुछ पदार्थ हम ट्वेंटी से थर्टी बहुत ही माइन्यूट अमाउंट में हम उसको पीठ पे लगा देते हैं, टेप लगा के, एंड फिर उसको एक से दो दिन बाद हम पेशेंट को वापस बुलाते हैं और हम चेक करते हैं कि किस चीज़ से एलर्जी है। तो एलर्जीज़ का एक बहुत इम्पॉर्टेंट ट्रीटमेंट ये भी है कि जिस चीज़ से एलर्जी आए उसका, उससे बचाव रखें, परहेज़ रखना बहुत बड़ा ट्रीटमेंट है।
फिर भी कई बार होता है कि वो एलर्जी एक बार हो गई तो फिर रिमूव ही नहीं होती पूरी ज़िंदगी भर, बचते रहो तो ठीक है, अदरवाइज कोई रेमेडी है क्या कि क्योर हो जाए बिल्कुल एलर्जी?
देखिए, वही मैं
ये टेंडेंसी है बॉडी की एलर्जी तो।
देखिए कई बार एलर्जीज़ के पेशेंट्स तो आते हैं, हम ट्रीटमेंट देते हैं और वो उस टाइम तक ठीक रहते हैं जब तक हम ट्रीटमेंट देते हैं, लेकिन वही मैं कह रही हूँ कि हमें पूछताछ से और जैसे कि मैंने कहा पैच टेस्ट से हमें जो कल्प्रेट पदार्थ है जिसकी वजह से एलर्जी के चांसेस हैं हमें वो पता लगाना चाहिए, ताकि पेशेंट उसका परहेज़ कर सके और ताकि उसको और एलर्जी के चांसेस ना हो। तो ये बहुत बड़ा बहुत सिग्निफिकेंट बात है कि हमें जिस चीज़ से एलर्जी है उससे बचाव रखना है और आप कह सकते हो वही सबसे बड़ा ट्रीटमेंट है। दवाइयों से भी बड़ा ट्रीटमेंट ये है कि हम उस चीज़ से बचाव रखें।
मैं शुरुआत करना चाहता हूँ इस बात से कि कोविड हुआ, पूरी दुनिया में आतंक छा गया और बहुत सारे पोस्ट कोविड इफेक्ट देखने को मिल रहे हैं। क्या कोविड का कोई प्रभाव, कोई निशान अब देखने को मिल रहा है त्वचा पर, बालों पर, कहीं पर शरीर में?
जी, बहुत ज़्यादा देखने को मिल रहा है। ये जब कोविड हुआ था लगभग अप्रैल से मई के बीच में और जून तक जो वेव आई थी सेकंड, इनफैक्ट जो फर्स्ट वेव भी आई थी, उसके बाद भी कुछ लगभग तीन चार महीने बाद हमने बहुत केसेस देखे हेयर फॉल के। इसको हमने टर्म दिया है पोस्ट कोविड हेयर फॉल। इसमें बेसिकली ये होता है कि जो जो भी जिन लोगों को भी कोविड हुआ आ, उनकी बॉडी डेफिनेटली बहुत वीक हो गई, उसमें काफ़ी डेफिशिएंसीज हो गई और एक तरह का स्ट्रेस ही माना जाता है इस ये बॉडी को। तो ये एक फिजिकल स्ट्रेस था कोविड, किसी को बहुत माइल्ड हुआ था, किसी को सिवियर हो गया था, किसी कोई लोग घर में ठीक हो गए थे, लेकिन लगभग मॉडरेट टू सिवियर जो केसेस थे लगभग ऑलमोस्ट सब में ही 90% केसेस में हमने, चाहे वो पुरुष हो या महिला हो, हमने सब में काफ़ी ये केसेस देखे पोस्ट कोविड हेयर फॉल के। इसमें ये होता है कि जब बॉडी पे किसी भी प्रकार का स्ट्रेस होता है, सिर्फ कोविड ही नहीं बल्कि बाकी कुछ जो लंबी बीमारियां होती हैं जैसे टाइफॉइड, मलेरिया या कोई वायरल इन्फेक्शन दूसरा, या फिर आपने कोई लंबी टाइम से कोई न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी चल रही हो या आपकी डाइट ठीक ना हो, ये और मेंटल स्ट्रेस भी, ये सारे कुछ कॉजेज़ हैं कि मिलजुल के ये हेयर को वीक कर देते हैं। लेकिन जब ये स्ट्रेस हो रहा होता है उस टाइम पे नहीं, कुछ महीनों बाद हेयर फॉल की समस्या, बिल्कुल हेयर फॉल की समस्या।
बाल गिरना शुरू हो जाते हैं। क्या इलाज है इसका बाल गिरने को बचाने का?
देखिए, बहुत लोग बहुत टेंशन में हो जाते हैं कि आ, हम गंजे हो जाएंगे, लेकिन ऐसा नहीं है, बहुत स्ट्रेस में आते हैं। मैं सबसे पहले पेशेंट्स को यही बोलती हूँ कि आप स्ट्रेस ना लें क्योंकि स्ट्रेस से और बढ़ेगा ये प्रॉब्लम। तो आ, सबसे पहले तो स्ट्रेस ना लें क्योंकि ये रिवर्सिबल चीज़ है, ये वापस ठीक हो जाएगी। कुछ कई एक पॉइंट ऐसा आता है जब बहुत ज़्यादा हेयर फॉल होता है, लेकिन वो धीरे धीरे जब आप हेयर सप्लीमेंट्स लेंगे in form of vitamins, biotin supplement. Biotin एक ऐसा विटामिन है, उसको विटामिन एच भी बोलते हैं, एच स्टैंडिंग फॉर हेयर। तो बायोटिन जो है एक ऐसा सप्लीमेंट है जो बहुत अच्छा होता है फॉर ग्रोथ ऑफ हेयर। तो हेयर ग्रोथ के लिए बायोटिन लेना बहुत ज़रूरी है, प्लस अपनी डाइट जो है प्रोटीन रिच डाइट लें। लेकिन डेफिनेटली एक बार अपने डर्मेटोलॉजिस्ट को ज़रूर कंसल्ट करें, वो कुछ आपके टेस्ट कराना चाहेंगे, क्योंकि टेस्ट में काफ़ी चीज़ें सामने आती हैं कि खून में किस चीज़ की कमी है, जिस चीज़ की कमी है हम उस चीज़ को हम उस चीज़ को एड्रेस करके, बिल्कुल उस चीज़ को एड्रेस करते हैं।
सप्लीमेंट करें फिर उसको, है ना? जी बिल्कुल ठीक है।
जी
और ये एक बीमारी होती है हर्पीज, बड़ी ख़राब सी बीमारी मानते हैं, ऐसी खुजली चलती है और पूरी पीठ वीट हो जाती है, उससे आदमी न सो सकता है न, बहुत तकलीफ बीमारी होती है मेरी नज़र में तो वो।
जी।
इसका कॉज क्या है और कैसे ठीक होती है?
देखिए, हर्पीज ज़ोस्टर बहुत ही पेनफुल कंडीशन है और ज़्यादातर ये ओल्ड एज में मिलती है हमें। इसमें होता ये एक वायरल इन्फेक्शन है। इसमें एक पहले चिकन पॉक्स जिस वायरस से होता है उसको वैरिसेला ज़ोस्टर वायरस बोलते हैं, उसी वायरस से होता है ये हर्पीज ज़ोस्टर। ये ज़्यादातर ओल्ड एज में मिलता है, सत्तर या सिक्सटी फाइव ईयर्स ऑनवर्ड्स के बाद मिलता है ये। लेकिन ये तब मिलता है जब बॉडी की इम्यूनिटी थोड़ी कम हो जाए। तो आजकल ये कुछ यंग लोगों में भी मिला मिल रहा है हमें, क्योंकि और स्पेशली कोविड के बाद भी ये हर्पीज ज़ोस्टर के बहुत केसेस सामने दिख रहे हैं, क्योंकि इम्यूनिटी वाकई में लोगों की कम हुई है और जब बॉडी की इम्यूनिटी कम होती है तो ये वायरस एक्टिवेट होता है और ये नसों में रहता है वायरस, तो इसीलिए इतना पेन होता है। स्किन में कुछ ही कंडीशंस हैं जो इतना पेनफुल होती हैं, उसमें से हर्पीज ज़ोस्टर एक कंडीशन है। तो इसका सही टाइम पे जल्द से जल्द ट्रीटमेंट लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
जी, वैसे ठीक हो जाता है, क्योरेबल है हर्पीज?
डेफिनेटली क्योरेबल है। इसका जो ट्रीटमेंट है उसको स्टार्ट आइडियली कर लेना चाहिए बहत्तर घंटों में, और अगर विद इन टाइम आपने इसको पकड़ लिया और सही ट्रीटमेंट सही डोज ली है तो बिल्कुल ठीक हो जाएगा सात से दस दिन के अंदर। लेकिन कई बार आ, कुछ लोग देर कर देते हैं डॉक्टर के पास जाने में, सोचते हैं कि ज़रा से रैश है, एलर्जी है, हो जाएगा ठीक, ऐसे ही सर में दर्द हो रहा होगा या वैसे ही हल्का फुल्का, मतलब निगलेक्ट कर देते हैं। तो अगर टाइम लग जाता है उस चीज़ को पकड़ने में तो फिर थोड़ा सा ये बीमारी जो है थोड़ा और समस्या कर सकती है और टाइम लग सकता है।
ये जितने लोग इसका चर्म रोगों की बात करते हैं, त्वचा रोगों की, पुराने समय से दाद, दाग, खुजली, ये तीन वर्ड्स हैं, इसको मिला के बोलते हैं बेचने वाले भी, नीम हकीम भी और कई दवा बेचने वाली कंपनी, दाद, दाग, खुजली। क्या दाद, दाग और इनकी वजह से खुजली होती है? खुजली अलग चीज़ है, दाग अलग चीज़ है, दाद अलग चीज़ है।
आ, जी, खुजली तो एक सिम्टम है, ये एक समस्या है जो पेशेंट्स लेके आते हैं कि हमें खुजली हो रही है। अब खुजली अब खुजली के बहुत कारण हो सकते हैं।
और बीमारी कुछ और होती है।
अब वो दाद की वजह से हो, एलर्जी की वजह से हो, कोई इन्फेक्शन की वजह से हो। तो मैं वही कह रही हूँ कि खुजली आप आ, आ, नहीं मान सकते कि सिर्फ दाद की वजह से ही हो रही है। हालांकि दाद एक बहुत बड़ा और बहुत कॉमन कॉज है खुजली का, लेकिन खुजली और भी कंडीशन से होती है, जैसे कि हमने अभी बात करी एलर्जीज, dry skin, ये एक बहुत, ये भी बहुत इम्पोर्टेंट कॉजेज़ हैं खुजली के। तो खुजली, कोई पेशेंट आता है खुजली का उसकी समस्या से, तो हम डेफिनेटली पूरा एग्जामिनेशन करते हैं, पूरी जांच करते हैं कि स्किन में कहाँ खुजली हो रही है, खुजली पूरे शरीर में हो रही है, एक पर्टिकुलर जगह पे हो रही है, खुजली है कब से, बहुत टाइम से है, कुछ महीनों से है या अभी कुछ दो तीन दिन से। ये सारी चीज़ें बहुत हेल्प करती है हमें ये आइडेंटिफाई करने के लिए कि आखिर कॉज क्या है खुजली का। दाद है, देखिए दाद एक फंगल इन्फेक्शन है, इसको रिंग वॉर्म भी बोलते हैं।
ये दाद दाद क्या होता है? जी,
दाद गोल गोल रिंग के फॉर्म में आ, आ, मिल, पाए जाते हैं। ये ज़्यादातर मॉनसून सीजन में मिलते हैं और ये जो बगल वाले एरिया है जहाँ पे पसीने ज़्यादा इकट्ठे रहते हैं, जैसे कि गर्दन हो गए, आपके थाई के फोल्ड्स हो गए या बगले हो गए, इन सब जगहों पे दाद के ज़्यादा चांसेस होते हैं। ये एक फंगस इन, का इन्फेक्शन है और ये इन्फेक्शन जो है इस ये अब क्योंकि मैं इतना बड़े प्लेटफॉर्म पे हूँ, मैं ये एक मुद्दा ज़रूर के बारे में बात करना चाहूँगी कि दाद के पेशेंट्स जो हैं वो डायरेक्टली केमिस्ट के पास चले जाते हैं और वो बोलते हैं बिल्कुल, और वो क्रीम्स जो होती है मिलती सस्ती हैं, बिना प्रिस्क्रिप्शन के मिल जाती हैं, लेकिन उसमें होते मिक्सचर है।
और ट्यूब ले आते हैं, कोई ट्यूब ला के लगाने लग जाते हैं।
आपको दाद के लिए एंटी फंगल क्रीम्स लगानी होती है और तभी जड़ से जाएगा दाद। अगर आपने दाद के केस में कोई भी क्रीम लगा ली, जैसे कि बेटनोवेट, पैंडर्म, ऐसी कुछ क्रीम्स आती हैं कॉम्बिनेशन क्रीम्स, वो अगर लगा ली तो वो दो तीन दिन के लिए आराम देगी, बट जड़ से नहीं हटती है। तो इसीलिए दाद का ट्रीटमेंट हमेशा आप ध्यान में रखें कि ये एंटी फंगल होता है, ना कि कोई भी बिना प्रिस्क्रिप्शन के जो दवाइयाँ ले लेते हैं, उससे जड़ से नहीं मिटता है।
बहुत सारी बातें अभी छूट रही हैं, समय की सीमा है। मैं चलते चलते ये बात ज़रूर करना चाहूँगा कि चूँकि आदमी रोज़ नहाता है, बहुत सारे लोग रोज़ नहीं नहाते, बहुत सारे लोग हफ्ते हफ्ते में नहाते हैं और बहुत सारे लोग काम ऐसा करते हैं कि दिन में दो बार नहाना चाहिए उनको। तो ये बहुत सारी है, ये नहाने की हैबिट्स हैं अलग अलग आदमी में अलग अलग है। कुछ सर्दी में लोग ठंडे पानी की वजह से नहीं नहाते। तो skin health के लिए आप क्या सजेस्ट करना चाहती हैं दर्शकों को कि skin health मेंटेन कैसे की जाए?
हम्म।
देखिए, स्किन एक सबसे बड़ा ऑर्गन है और हमें इसका बहुत ध्यान रखना चाहिए क्योंकि सबसे ज़्यादा ये एनवायरनमेंट से सबसे ज़्यादा एक्सपोज्ड ही ये है, तो हमें काफ़ी ध्यान देना चाहिए स्किन का। आ, हम जो कम से कम जो हमारी स्किन के लिए कर सकते हैं वो मैं कहूँगी कि मॉइस्चराइज रखें। आप चाहे वो नारियल के तेल से करें, चाहे वो मॉइस्चराइज़र्स, अच्छे मॉइस्चराइज़र्स से करें, लेकिन आपको अपनी स्किन को हमेशा हाइड्रेटेड रखना है, ये बहुत ज़रूरी है। क्योंकि स्किन जो है ना, एक वही मैंने जैसे आपको कहा कि ये एक प्रोटेक्टिव लेयर है, बाहर की कीटाणु से, बाहर के पोल्यूटेंट से हमें प्रिवेंट करती है, हमें बचाती है। तो आ, ये मॉइस्चराइज करना सबसे इम्पोर्टेंट काम है। प्लस दूसरी बात कि क्योंकि धूप से स्किन पे सबसे ज़्यादा इफ़ेक्ट होता है, तो धूप के लिए भी हमें सनस्क्रीन बहुत ज़रूरी होती है।
पर कई डॉक्टर तो कहते हैं विटामिन डी के लिए धूप में धूप में बैठो, एक्सपोज हो धूप के प्रति, सूरज की धूप आपको विटामिन डी देती है जिससे आपकी हड्डियां मजबूत होती हैं।
बिल्कुल। जी जी जी। देखिए क्या है कि स्किन एक ऐसा ऑर्गन है जिसमें विटामिन डी खुद ही बनता है, लेकिन सनलाइट जो सनलाइट के प्रेजेंस में, लेकिन सनलाइट का एक्सेस भी आ, आ, ठीक नहीं है, बिल्कुल ठीक नहीं है।
एक्सेस नहीं होना चाहिए,
सनलाइट आप आठ से दस सुबह के बीच में आ, आप ज़रूर बैठें, आराम से धूप सेकें, सॉफ्ट सनलाइट हो, जो बहुत पावरफुल सनलाइट होती है, बिल्कुल, जो बहुत ये जो इनफैक्ट बारह बजे वाली जो धूप होती है उससे बचना चाहिए।
सॉफ्ट सॉफ्ट सनलाइट हो। जी जी, सूरज चमक नहीं रहा हो ज़्यादा तेजी से, जी, उससे बचना चाहिए।
इसीलिए मैंने सनस्क्रीन का कहा कि सनस्क्रीन हमें यूज़ करनी चाहिए क्योंकि सन की वजह से बहुत एजिंग इफेक्ट्स भी आते हैं, तो सनस्क्रीन यूज़ करना चाहिए।
जी। डॉक्टर शिवी निझावन का बहुत शुक्रिया। बहुत सारे सवाल अभी रह गए, ख़ासतौर पर स्किन कैंसर को लेके मैं बात करना चाहता, लेकिन वहाँ तक पहुँच नहीं पाए हम। फिर किसी दिन दोबारा से बात करेंगे और त्वचा के कुछ अन्य रोगों के बारे में भी चर्चा करेंगे। कुछ फोड़े हो जाते हैं, फुंसियाँ हो जाती हैं और बहुत सारी चीज़ें हैं, अपनी निशान छोड़ जाती हैं त्वचा पर, स्पॉट्स हो जाते हैं वाइट, तो इन सब पर बातचीत आज रह गई बाकी, लेकिन फिर किसी दिन हम डॉक्टर शिवी निझावन को कष्ट देंगे और आपसे मुखातिब होंगे। आज बस इतना ही, बहुत बहुत शुक्रिया, नमस्कार।